देखिए कुंडली के अनुसार तो इन दोनों के 36 गुण मिल रहे हैं सम्मंद बहुत बढ़िया रहेगा जितना जल्दी हो सके शादी का मुरत निकलवा ही लीजिए ऐसी बात है तो समय बरबाद नहीं करेंगे जितनी जल्दी हो सके हम ये शादी कर देंगे जैसा मैंने पहले कहा था मैं भी शादी के लिए तैयार हूँ आप एक बार बामा से पूछ ले तो बामा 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 श्री शांत यही नाम हिना तुमरा श्री कांत जरा हटे दो अंकल जरा हम गोका श्री कांत अमारे जोडी बिलकुक खना बामारे थेखाय हूँ भर लवली रुपा अंटी भी अच्छी अज़े दिखती हैं इस वेष वेषं किसमा आप अगम एक चोटी प्रोब्लम है कैसी प्रोब्लम? देर इस प्रोब्लम एहां? उसलिए प्रोब्लम कर दो तो क्या है? अब तो अगया ना? मैं राम प्रसाजी का बेटा रुद्रा रामचन अल्सो बामा का बॉइफ्रेंड हो जरा उठिये उठिये दो क्या मतलब बामा मेरी होने वाली बीवी है अगर तू उससे शादी करना चाहता है तो मुझे मारना होगा अबे खड़े होने को बोला तुझे रुद्रा, stop it, क्या हो रहा है आप टेंशन क्यों ले रहे हो मैंने कब बोला था कि मैं जरूर रहूँगा और मैं आप काई काम कर रहा हूँ सर और जारा सोच कर देखिए कल कोई बामा को परेशान करेगा तो क्या ये उसकी रक्षा कर पाएगा ओई, I can take care of myself अरे बामा, ये बात तो मैं भी अच्छे से जानता हूँ लेकिन अपने दामाची, नाम क्या बताया? शिरीशंत, शिरीकांत शिरीकांत तुझे अच्छे से रखेगा ये जानना जरूरा क्या है सर ये आपने हमें बेज़त करने के लिए बुलाया है आप हमें इस तरह से बदनाम क्यू कर रहे है थोड़ी सी भी तमीज नाम की चीज़ नहीं है ये। रद्रा, ये क्या कर रहे हो तुम क्या सर पांच सेकंड में भेहोश हो गया सरगली पार ऐसी गलती मत करना मतलब कोई स्ट्रॉंग लड़का लेकर आईए मेरी तरह बामा मैं आगए ये दोन वरी आटी दो बचे से पहले ड्रॉप कर दूँगा ये कल सुमा आज बजे छोन आटी पार आटी इसे बाम Weege ठार आटी इसे बाम स्थान स्यमे बाटी कि अर्णावी ठीस ऐा कि अर्णावी खार। कर दो दो I'm gonna get some love A.P.S. I'm gonna get some love Bring it back, back this is the attack I got people tryna tell me I'm a mad So I'm heading back and back into my backpack There ain't nothing that I want I'm on a hat I swear this aint a threat no But I been a threat from the get go I swear this aint a threat no डहो, वार फ्रूङ्छरो नखी मैं है tuी गल्ते है, घरवाटि तो फंश्क है मैं भर्ता हो को गल्ष्रींड है संचा ए को चाइब यां व्यक्लि कुछाय plano को डिगाई नहींðे नहीं देत है इसी बाकर जबता एक तो sundat ये जो में। कर दे टे नमें फिस्परगे बने डाल है यहारा डाल कि अब जाचाएं कैंट कि अक ऑसे जासे तडल केटे। इस्टार्स है किया दुछ को डिशनद में हैै अकडार कैरे इस लिए सॉरी आपसे मैंटर मचली पकड़ना मसाला डूसर मिसंडरस्टेंडिंग मिसंडरस्टेंडिंग तो वह लूसर संजे की गल्फ्रेंड है ना मैंने खोदी अपनी अखों से अब तु क्या बोलने वाला है यह साथ घूंबते है फिर तो इतना ड्रामा क्यों कर रहे हूं मुझे संजे पसंद है मुझे नेल्सन से कोई लगावें मैं तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करती थी वक्ताती थी इस सब के पीछे बस एक ही रीजन था यह सब इसलिए करती थी ताकि उसके बारे में जान सको तेरा मतलब तो वह कौन है तुम ही हूँ Actually मैं तुम्हें बहुत पसंद करती हूँ तुम्हारे बारे में और जानने के लिए उसके साथ दोस्ती की थी अब तुम्हारे बारे में बहुत कुझ जान चुकी हूँ सब को चानने के बाद तुम और अच्छे लगने लगे हो एनिवेज हमारी पहले मुलाकात इस तरह होगी मैंने सोचा नहीं था भले ही मैं अंधीम हूँ लेकिन मैं ये महसूस कर सकती हूँ कि तुम अब शर्मा रहे हो ठीक है रही है ये शर्मा रहे है तुम यहां वो क्या आँ वो यहीं पर है चलो यार आम वेरी सॉरी नेलसन और दूसरा संजू वो अब भी यहां पर खड़ा है वेरी सॉरी हां वैसे रहर्सल के लिए मुझे देर हो रही है तो अब तुम लोग अब जा सकते हूं वाई शेखर हम बात में मिलते हैं म्यूजिक डिरेक्टर की तरह जब लंबी-लंबी बाते छोड़ रहा था ना तभी मुझे शक हो गया था बाई शेखर बात में मिलते हैं बाई नेलसन हम बात में मिलेंगे यह लड़कियां भी न एज़र हट यार इधर देख तू टेंशन में क्यों है तुझे पता नहीं क्या लड़कियों से प्यार करने के लिए फॉलो करना पड़ता है अगर फॉलो नहीं करेगा तो हालत इसकी जैसी हो जाएगी पहले नंबर निकाल फिर वाटसप पर चैट कर तुम बहुत खुबसूरत हो तुम्हा इसको जरा देख यह मेरा पक का दोस्त इसको बोलते हैं दोस्ती तुझे उसच में पसंद है क्या अगर पसंद है तो गो हेड उसने ना बोला तो मुझे दूसरी नहीं मिलेगी क्या वाव वाट अ फ्रेंडशिप यो शुर इससे तुम्हें कुछ तकलिफ तो नहीं होगी मैंने जु कह दिया फाइनल है डिसकेशन ओर अरे दोस्त तेरा तो जवाब नहीं है मुझे आप रडिका कॉन मुझे पर्मिशन मिल चुकी है शेकर किया सी पर्मिशन तो अरे नेलसन ने परमिशन देजिए नेलसन ने हम कहीं मैंने उसने हर्ट कर दिया यह सुचकर डर रह था लेकिन अब उसने पर्मिशन दे दी पर्मिशन देरेमाला वो कौन है वो मेरा बाप है क्या थोड़ा मुझे पसंद है यह कहने पर मुझ पर हगजद आएगा क्या है क्या जोक मारी हो कल सब के सामने बोल रही थी कि मैं तुम्हें पसंद हूं न अब इना गुसा क्यों कर किसने गुसा किया हाई जो हुआ मैंने बता दिया ठीक है अब मुझसे मिलने क्यों आएगो इससे पहले मुझे कोई भी लड़की ने पसंद पसंद नहीं किया था इसलिए आई गाट क्यूरियस क्यूरियसिटी होग है अब तुम जा सकते हूं मैं बात पूचू तुम्हार देख में नहीं सकती हो ना निलसन हो या मैं क्या वर्क पड़ता है बोलो ना शेखर अब चाहें कोई भी चीज हो उसमें मानुफेशरिंग इफेक्ट होता ही है चानते हो ना जाहे तुम कितना भी हख लाकर बात करो मुझे ही बात करते हो तुम जो भी कहना चाहते हो कम से कम पूरा तो कह सकते हो जब पहली बार मैंने तुम्हारी बात सुनी थी तब मुझे बहुत अच्छा लगा था उसके बात में तुम्हारी बात ही चुपके चुपके सुना करत पता तुम्हें लगता है मैंने एक अलती करते हैं मेरी कमी को मैंने कभी मेस्ज़ दें तुम्हें मुझे अभी बता दो इंड है, इसे मेस्ज़ पता है तुम्हें? टुम्हें ।ismo राधिका राधिका शादी करने में इतनी जल्दी क्यों है सिर्फ शादी ही थोड़ी ना करनी है लाइफ में आगे भी तो बढ़ना है ना राधिका अपने फ्यूचर के बारे में जरा सोच कर देखो और जब शादी करनी ही है तो इसके साथ कैसे जिन्दीगी बिता पाऊगी सुनाओ मैं देख लूँगा आगे से हम ऐसे नहीं रह सकते हैं इस बात का मतलब क्या है वो सब छोड़ो पहले पढ़ाई खत्म करो उसके है तो हम लोग भी आपके घर से संबन नहीं बनाना चाहते हैं मैंने बुला है कि आप लोग को यहां पर क्या वाइस बोल रही है है सच इती दिर से मैं को इस्टा से बात कर रहा हूं लेकिन आप मुझे मजबूर मत कीजिए हमारा बच्चा होने वाला है अब तो हम शादी क मैंने कहा था ना कि मत बोलो अब इनके में कोई जरुवत नहीं है तेरा बहुत ही कुछ से मैं इस बार तो मत नहीं को छोड़ूगा नहीं इस बेकार में ऐसे क्यों मार खाते हो कि प्यार विया का चक्का चाहिए क्या तो मैं इस लड़की को कैसे सम्हालोगी तुम पिछले हफ़ते ही हॉस्पिटल जाने के लिए बाइक में पैट्रोल नहीं था तो मुझसे उधार ले कर गया था पैसे अपने साथ-साथ इसकी जिन्दगी क्यों खराब कर रहे हो तुम अभी तुम लोगों की उम्र ही क्या है इस सरे की रिस्पॉंसब्लिटी के काबिल हो क्या जिन्दगी भर मैं चोटा बच्चा नहीं रहूंगा मैं बड़ा हो चुका हूँ यह आप लोग जानते नहीं हो यह अंधी है फिर भी मुझे अच्छे से जानती है आप से ज्यादा यहां रखो बहुत हो लिया चली अब चलते हैं बच्चा पेड़ा होते हम आपको बता देंगे बाए इतने चले गए तुम्हारी बाता से मुझे लेकिन पूरी लाइफ क्या इस अंधी लड़की के साथ बेता पाओ के तुम पागर वो तो ऐसी फ्लो में बूल दिया लेकि कुछ भी हो जाए पूरी लाइफ मैं इस अंधी के साथ बिताऊंगा पगली किसका जैसा दिखराएगे? मेरी जैसा या तुम्हारी जैसा? बहुत सुन्दर है मेरी जैसा सच सच बता हो ना तुम्हारी जैसा है क्या इसकी आँखे और इसकी नाख सब मेरे जैसा ही हूबा वो मुझ पर गया है इसका चेहरा बिल्कुल मेरे जैसा दिखता है और ये मेरे जैसा ही मस्ती करता है ठीक है तो अब जल्दी से तुम इसे सौरी किया था ठीक है मुझे माफ कर दो मेरी बच्चे कुछ बता है भी नहीं मैं तुम लोगों को छोड़कर चला गया था लेकिन अब तुम लोगों को छोड़कर कहीं नहीं जाओंगा प्रॉमिस राधिका श्री नीवासिन डॉक्टर गिता की पेशेंट है अच्छा राधिका वो तपने भाई के साथ चली गई भाई के साथ हां भाई के साथ चली गई तो तुम यहां के से मैंने नहीं बुलेया था यह यहां से चलो तुम्हें कुछ बताना है राधिका की आख की रॉष्णी बचपन में ही चली गई थी क्या यह बात तुम जानते हो जानता हूं दस साल की उम्रे तक वो देख सकती थी लेकिन यह बातें अभी क्यों कर रही हो क्योंकि और भी बाते हैं जो तुम नहीं जानते उसके प्रीनेटल डाइग्नॉसिस ट्रेस रिपोर्ट्स आ गए हैं क्या कहा उसकी बेटी भी इसी कंडिशन के साथ जनम लेगी राधिका भले ही दस साल की थी जब वो अंधी हुई थी लेकिन उसके बच्चे आठ साल की उमर के पहले ही अंधे हो जाएंगे यह एक इस बर में वो जानती है मैंने उसे सब बता दिया है देखो ऐसी सिचुएशन में तुम्हें उससे शादी नहीं करनी जाहिए हम उन्हें बड़ा अमाउंट देकर कंपेंजेशन कर लेंगे इससे उनका नुक्सान कवर हो जाएगा इस बात को यहीं पर खतम करते हैं इसमें सोचने की क्या बात है कि तुम फिक्र मत करो मैं सब कुछ समभादने था तो मुसकी ऑर उस बấtको भी फिक्र मत करो उस बच्ची को वब खुद समहाळ लेंगे वह हमारा शांप अब출 अब बच्चा अब रादिका, क्या कर रही हो, हमारे बैचे का पैसला हम करेंगे, हमारी ही खून है, मुझे किसी की राई की जरूरत नहीं, मेरी और बीवी के बीच मेरी शादी हुई है, मेरे बैचे की मां बनने वाली है, तो मेरी बीवी हुई तुम जाओ यहां से तुम मेरे साथ अगर तुमने एक शब भी का तो फिर कभी मुझे जिन्दा नहीं देखोगे राधिका जिस गो चला निकार यहां से राधिका अगरे चलो यहां से बाधिका प्रादा नहीं का बाधिका अगरे प्रादार यहां से लाधिका और यहां से भी हैं रादिका रादिका मेरी बातों को गुस्सा धूंकर ध्यान से सुनो अब मैंने तुमारी तरह ही दोनों आगों पर पट्टी बांध ली है तोन जिस तरह इस दुनिया को महसूस करती हो मैं भी उसी तरह महसूस करने वाला हूँ इस तरह दुनिया को देखने पर बहुत अंधिरापन और अख्सोस लगता है शायद मैं मसाग करना हूँ ऐसा सोच रही हो लेकिन ऐसा कुछ नहीं है तुम और पच्चा अंदे हो इस कारण से फैट तुम लोगों के साथ नहीं रह पारा हूँ एसा दखता है ना? इसे आंकों के मुझे जरुरत ही है मुझ पर फरोज़ा कुण राणिका मैं सच कह रहा हूँ दुनिया कुछ भी बोले मुझे तुमारी जरुरत है बस इतना ही बस इतना ही तुम मुझे नहीं चाहती कोई बात नहीं लेकिन मैं तुम्हें चाहता हूँ तुम ही और तुम्हारे पेट में जो पैचा पन रहा है वो भी मुझे चाहिए राधी का एक बोना भूल गया हम दोनकी तो एक ही लड़की पैदा होने वाली है तुम मकर नहीं याओगी तो मैं जहांते दूगा जल्दी आओ मेरे पास आओ मेरी पास तुम्हें योना रादीका मैं आओगी हम उनों भी तुमारे साँ चलें में चलो तुम्हें पता है मेरी आखें चली गई है जब ये बात मेरी बाबा को पता चली तो वो सारे कामधाम छोड़कर मेरे साथ टाइम स्वेंड करने लगे हर वक्त मेरे साथ ही रहते थे एक बार हम लॉंग ट्रिप पर जा रहे थे मैं और मेरे पापा एक साथ एपू जाते समय हमारी गाड़ी खराब हो गई कार खराब होने के बाद पापा उसे रिपैर करने में लग गए और मैं चलते चलते वहाँ के पास ही एक बीच में पहुँच गई वहाँ के समद्र को देखते देखते बस वहीं बीच के पास बैठ गई समद्र की लहरे आकर मेरे पैरों को छू रही थी अंदर से मैं कुछ खबरास ही रही थी पर मेरे पापा मेरे पीचे आकर खड़े हो गए थे और तभी मुझे उनके गीले पैरों को देखकर समझाया कि वो वहाँ मेरे पीचे काफी देर से खड़े थे तब मुझे एसास हुआ कि मैं कहीं भी रहूं कुछ भी करती रहूं मेरे पापा ही मेरे सहारा है तो चलो हम चलते हैं कहां उसी बीच पर तुम लेकर जाओगे क्यों तुम्हारे पापा लेकर जा सकते हैं तो मैं भी बच्ची को ले जा सकता हूं हम भी बीच पर जाते हैं और वहां के पहाड़ों पर खोशी से दिन बिताएंगे अच्छा होगा कोई और वहाँ पराकर हमें परिशान ना करें मेरी बच्ची को मेरे बिना ने कर जाओगे क्या ले जाओगा मेरे बिना वो रुएगी तो हाँ क्या कि अच्छा हो कि अच्छा चिंदे तो तुमने एक बात नौटिस कि अच्छा यह रूती है तो तुम्हारे जैसे शहत्या आती है ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए और ऐसा होगा तो तो तुम इसे पसंद नहीं करोगे क्या और अगर इसे दिखाई नहीं देगा तो तुम इससे नफ्रत करोगे अरे तब तो मैं इससे बहुत प्यार करूंगा अरे पैकर सर्मुवर्स को बुलवा की करवा लेते ये सब यार कहां पसा दिया अरे वो पैसे लेंगे लेकिन काण ठीक से नहीं करने के लिए तुझे हम ही मिलते हैं ना चप-चप काम कर अवैसे जुट बोलते हो तो बिल्कुल यह क्या बुल रहा है संभाल कर ले जाओ करें कि बादा दूमा असको अब तो कोई फाइदा नहीं है हुँआ है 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 अ है रहे हाधिका चाल शेघर राज़ा को फोड़ा को शील राथिका चुद करो साल जानए हुआ है शेघर रास्ता चुड़ को जोड़ो कर दोмы ना कर दो मैने चन्ना ही मरीना और केरला में कोलम कर अधि कही सारे बीचे से और तु ने उनके मार में मुझे तुमने बता हैं नहीं बोलो रादि का जेखर जेखर हम बार बीच पर जाएंगे दुमारे साथ और अपने बच्ची के साथ I love you राधिका के साथ कौन है? बेटी के दा में है बेटी के दा में है बाधिका कुछ्टिक पर जाएंगे देनिया आचिली माय wranga गाया ऑखुड़ा गएती कि कर दो के जो तुम लुपने नहीं कहीं तुम लुपने को छोड़ा है हुआ पुआ ज़ी ज़ी आप इज़ आप पिछे चलिए ज़ी आपने पीज़ आपको पार को क्षान में आपको को कि आपको झाप स्वी आपको इस आप कि आपके आपको कि अध्डन प्लस लाप अगूलेग। बसा एजी युझ रड़िए वार चाल तुम्हार बिना मिय और में कैसे रेंगे तुम्हें भाइशा गुशो तुम्हें भावता चले तो तुम्हें पूरी लाइश अंदिलर्की के साथ में ताप आओगे क्या तुम्हें पागए य prisons याविए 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 फbir कि घपने क कि अ कि अ हेलो, कहाँ तुम, तुम समझ रहे हो कि मैं तुम्हें पकड़ नहीं सकता, तुम्हें पकड़ो हमाटarak कर दो खनुम्हें सकता, तुम्हें पकड़ो ट्राप कोवे तुम्हें पकड़ो कर दुम्हें खायые बजस्ण क्हा związ पकड़ो मैं आई ओके ओमाई गॉड़ अंगल जल्दी आईए जस्टिंग शीटिल ब्रिधिंग अमें एक घर्दी के अदर इसे हॉस्पिडल ले जाना होगा अरे मेरे हाथ पैर कांप रहें मैं ठीक से गाड़ी नहीं चला पाऊंगा ठीक है तो मैं गाड़ी चला दूँगा जल्दी आईए उठाईए इससे जस्टिंग ये बात हारनी को ना पता चले आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए देखे इसे कुछ नहीं होने वाला हम जल्दी हॉस्पिटल पहुँच जाएंगे आप डॉक्टर कादर को फोन लगाईए अरे अगले हफते तेरी और हारनी की शादी है इस लड़की को हॉस् जाएंगे समझ नहीं रहे हो तुम आप कैसी बाते कर रहे हैं डॉक्टर को फोन लगाईए न प्लीज है सुनो यहां कुछ भी हुआ ही नहीं और हमने किसी को नहीं देखा और वैसे भी हमारी कोई गल्ती तो है अगर यह आदे घंटे में हॉस्पिटल पहुँच गी तो हम इसे बचा पाएंगे अंगल तुम्हें भगवान के उपर भरोसा है ना तो इसे भगवान बचा ही लेंगे हम इसे यहीं सड़क पर उधार कर यहां से चलते हैं उपर वाला हमें कभी माफ नहीं करेगा वो भी जिन्दा है देकी सांसे चल रही है उसकी बेटी मैं जो कह रह रोको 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 जस्टीन अंगल पीछे देखिए अंगल लगता इसकी जान चली गए स्टाइ है झाल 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 इसकी आत्मा को शांती दो इस धर्ती से छुड़कारा पाता है और तुम्हारे बास आरा है इसे जन्नत में चगादो तुम्हारे पिजाजी नहीं उनकी तुपित हांती नहीं आमीन आमीन बहुत ही नेक इंसां थे हैं हम सब को छोड़कर चले गए अंटी प्लीज अंटी रूए मत अंदर आई यहां सब खाना खारे हैं मरने से पहले अंकल ने कहा था कि जस्टन उनकी बेटी को अच्छी तरह से संभा लेगा और यहीं उनकी आखरी इच्छा थी मेरी और जस्टन की शादी के लिए डाड कभी नहीं माने के ऐसा सोच रही थी मैं पर डाड तो डाड होते हैं मेरी बात आज तक उन्होंने कभी नहीं टाली है, मुझे तो याद नहीं है मा नहीं है ऐसा उन्होंने कभी महसूस ही नहीं होने दिया त्द और जस्टन दोनों पिजनिस और पोज़श्र लाइफ को कभी मिक्स नहीं होनों कितने भी बड़े परिशानी हो, घर तक कभी नहीं लाते उसे. चाहे कितने भी बड़ी मुश्किल क्यों ना हो, उसे परसुनली ही रखो. यही ड़डी ने सिखाया था. ये दुनों लोग मिलकर क्या करते हैं ये मैं नहीं जानती. लेकिन ये जानती हूँ कि इन लोगों ने मेरे पीछे बहुत कुछ किया है सच कह लिए हूँ ना हलो, गुट मॉर्णिंग सर सुनो, उसे फोन करके बोल दो कि मैं पहुँचने ही वाला हूँ ओके सर मैं अल्मोस्ट पहुँची गया हूँ ठीक है सर ठीक है मैं आदे घंटे से वेट कर रहा हूँ, यहाँ पर कोई नहीं आया अगर पांच मिट में कोई नहीं आया तो मैं चला जाओंगा, समझ गया ना बोलोग आ जाँगे सर अलो, उनकी बातों में आकर तुम मेरा टाइम बरबात कर रहे हो नहीं सर, वो लोग आ जाएंगे, पता नहीं क्या हो गया वो फोन करें तो अटेंड मत करना नहीं सर, लेकिन वो लोग अच्छा दाम दें के ऐसा बोला था बस करो, लगता वो हमार से मजाग कर रहे है जस्टिन, मैं आठी के घर से निकल चुकी हूँ, कहा हो तो? मुझे आने में दो फंटे लग जाएंगे, तुम तयार रहना फादर अबराहम ने चुर्च में फांक्शन डखनें के लिए दस्तारीक की डेट दी है मेरे ख्याल से हम ही जाकर उनसे एक बार मिल लेना चाहिए हाँ, ठीक है और डाडी के इंशुरंस के बारे में कुछ पता चला? नहीं उसमें थोड़ी सी फॉर्मालिटीज बची है अभी और क्या फॉर्मालिटीज है सुनो, मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ क्या हो, क्या हो? मैंने कहा ना बाद में बात करता हूँ जस्टिन क्या है साथ एई कॉषिश करो उटने की अच्छी से सांस लेते रहो अच्छी असे सांस लेते रहो हेलो हाँ मैं वाँ एक पिशल लेके आ रहा हूँ जी है वो एक एक एक्सिडेंट केस है मैं बस बीसी मिरिट में वाँ पहुंच आँगा जी मेरा नाम है डॉक्टर त्रिलोग क्रिवेशं कुछ नी होगा वेशं ही कुछ नी होगा व्यात्या कर दें वेश्न कुछ नी होगा विरीज बलते हो अचेजन केस है यह 90 परसंट टैमेज हो चुका है किजिए और ट्रीटमेंट शुरू किजिए एक्सिडेंट केस है तो पुलिस में कंप्लेंट कर नहीं होगी तब तक इसकी जान चली जाएगी उसके बाद ट्रीटमेंट का क्या फाइदा जल्दी कुछ किजिए सर आपका नाम तुरी लोग तुरी लोग शेखर ओके लोग गष्टक्षण दर्ड़ा है जस्तन स्यादा स्ट्रेन मत लो एक अफ़ते तक और बीन रहेगा ऐसा डॉक्टर कह रहे हैं वो किदर है कौन जिसने मुझे यहाइड मिट करवाय वो ही ओ डॉक्टर त्री लोग की बात कर रहे हो वो तुम्हारा ऑप्रेशन होने तक यहीं पर थे कल रात भी आये थे फिर से आउंगा ऐसा कह कर गए हैं बात कर नहीं है उनसे नहीं मेरा मतलब क्या हारडी मुझे यहां से जल्दी से ले जाओ जितना जल्दी हो सके मुझे यहां से डिस्चार्ज करके घर ले जाओ वो हमारा एट्रस जानता है क्या जस्टिन क्या बात है समझने की कोशिश करो मैं उसे नहीं मिलना चाहता हूं जस्टिन वॉट्स रॉंग मैडम वो जानवरों के डॉक्टर त्रिलोग आये है उन्हें बुलाओं क्या हाई प्रिस्क्रिप्शन के हिसाब से इसे दवाईया दे रही हो ना अभी अभी होश में आया है काफी परिशान देख रहा है शायद बॉडी में पेन है चिंता की बात नहीं है एक हफ्ते में ठीक हो जाएगा दो महीने इसे कंप्लीट बेड रेस्ट लेना होगा एक आदा घंटा वी इधर उदर हो जाता तो हम जस्टिन को बचा नहीं पाते सही वक्त पर भगवान ने आपको वहाँ भेज दिया था I don't know how to thank you कुछ दिन पहले मेरी बीवी कार एक्सिडेंट में मारी गई थी तब भगवान ने उसे बचाने के लिए किसी को नहीं भेज जस्टिन की तरह वह किस्मत वाली नहीं थी इनके देख्भाल अच्छे से करना और कुछ हो तो मुझे याद करना वैसे मैं तो यहीं हूँ डरने की कोई बात नहीं है मैं बात में फोन करता हूं यहाँ जस्टिन क्यों आप जस्टिन क्यों है बताओ मुस्टिन बात बड़े गलती होगी सच कह रहा हूं बिस सब बात बड़े गलती होगी हेलो हाँ बोल रही है हाँ बोलो ना यहाँ पेशन्ट के साथ हूं खाना ना खाने के लिए जिद कर रहा है हाँ लेकिन अब ठीक है बोलो ना किया आप ज़रा हॉस्पिटल तक आए सकते हैं जस्टिन आप से मिलना चाहता है ओ वसे आज इविनिंग में आने वाला था कोई बात नहीं अभी आता हूं एक घंटे में आ जाओंगा तैंक यू इस ओके डोज चेंज किया है ना अज हाँ सर त्री लोग आये हैं आ ये शूर अबार दस हाँ यस ठीक है तो मैं चलती हूं कि समझ में नहीं आता कि उसे कैस फेज करंगा है तुम घर जली जाओ मैं कॉल करूंगा हूं हूं हुआ हूं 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 इस हूं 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 अरे वाह पहली बार आपको में उठते हुए देख रहा हूं है अब कैसा लग रहा है जस्टिन सर आपको कैसे ठेंक्स कहूं में इस समझ में नहीं है अरे ठेंक्स मुझे मत कव बलकि तिरुपती जी से कव उनके दर्शन के लिए जा रहा था तभी आपको देख लिया और बचाने में कामियाब भी रहा हरनी कहां गई सर आपको एक बात बतानी थी क्या पता नहीं आप कैसे रियाक्ट करेंगे लेकिन आपकी वाइफ के बारे में उसे कैसे जानते हो तुम जिस गाड़ी से उसका एक्सिडेंट हुआ था उस गाड़ी में मैं भी था गाड़ी हारनी की पिता जी चला रहे थे और हॉस्पिटल ले जारे की हमने पूरी कोशिश थी लेकिन रास्ते में ही गाड़ी के अंदर उनकी जान चली गई थी एक्सिडेंट के बाद चार साल तक मैं चैन से सो नहीं पाया मैं सोच रहा था कि उसके घरवालों के इनफॉर्म कर दू कि असल में क्या हुआ था उसे बचा रहे की कोशिश की लेकिन हम बचा नहीं पाए हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है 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 मैं अध्र से टूट के जाओ अगर माफी माँखो तो नहीं है हाथ ही ला सकते हो या नहीं वार्शल परलेसिस, लगता है डोस कम है, मैंने ठीक से इंजट नहीं किया, कैसे गलतियां हो जाती है, सिरफ 20 मिनट बचे, पहले तुम्हारी बोलती बंद होगी, उसके बाद सांस रुख जाएगी, और बिना ऑक्सीजन के हार्ट डेक आ जाएगा, आँखों के सामने अंधेरा छाने लगेगा, तुम्हारे ससुर जी के खाने में भी, मैंने 30 ml मिलाया था, फर्स टाइम है ना, इसलिए ये सब लग रहा है, मेरी बातों को सुनने से पहले ही, वो वही पर टपड़े हैं, अच्छा होता मेरे बारे में चान कर मर जाते हैं, वो तड़ब तड़ब कर मर रहे थे, जो मैं खोशी से देख रहा है, तेरी ये मौद भी, मैं लाइब देखना चाहता हूँ, मैं और आईशा बैंगलूरू में रहते थे, जातिवाद की वज़े से हमें बहुत परिशानी जहलने पड़ी, शादी के बाद हमें दोनों के खरवालों को मनाने में पूरा एक साल लग गया था, और उसके बाद हनीमून, बहुत ही प्लान करने के बाद हम दोनों यहां आये थे, आईशा को हिल स्टेशन्स पसंद नहीं थे, मैंने ही उसे यहांने पर मजबूर किया, एक्सिदेंट के बाद मैं वापस गाओ नहीं गया, यही पर छोटा सा क्लिनिक शुरू करके प्रैक्टिस शुरू की, तुम लोगों का पता लगाने के लिए बहुत तखलीफ उठाई, गाड़ी के बारे में जानने के लिए मैं एक्सपर्ट हो गया था, जब गाड़ी के ब्रेक जाम हुए थे, तो जान बचने के 50-50 चैसे थे, लेकिन जैसा मैंने प्लान बनाया था उसी तरह, तु जिन्दा बच गया, जहां मैंने आईशा को खोया वहीं पर, तुझे पकड़ने का सुराग भी मिला, और मैं सक्सेस हो गया, सिर्फ तेरी गाड़ी के टायर के निशान को रखकर तेरी गाड़ी का पता किया, तेरे जैसी गाड़ी कई लोगों नहीं रखी थी, हलो, हलो, हाँ, नमस्ते भाईया, मेरा नाम आनंद है, सर एक ज़रूरी बात करनी है, मिस्टर चार्ल्स, सर मुझे एक छोटी सी इन्फोर्मेशन चाहिए थी, एक एक को मैं चुम चुम का हून रहा था, कि कहीं से कोई सुराव मिल जाए, एक कार की डिटिल चाहिए, सर, आप कुछ ये क्या मुछ नहीं, ओके सर, कुछ सवाल हैं, उसका जवाब देंगे, सर, हाँ, वाड़ी ब्यम डवल्यो थी, ब्यम डवल्यो, फाइव टू फाइव टी, मेरे कोशिश कामियाभी में बदल गई, तीन साल के महनद का फ़ल मुझे मिल गया, इतने सालों में, उस तिन उस आवाद को मैंने पहली बार सुना, मेरे आईशा के मरने की वज़े, वो आवाजी थी, तुम दोनों की बातों को मैंने साफ साफ सुना था, जब वो घुट-खुट कर मर रही थी, हमें, हमें एक गटी के दर से लो फुर ले जाना होगा, जस तर, ये बात हारनी को ना पता चले, इस लड़के को कुछ नहीं का बापानी से बचा लेगा, हम जानी रोस्पिटल को होच जाएगे, आप लोकर गटर को लाएगे, आईशा, सुनो, यहां कुछ भी हुआ ही नहीं, और हमने किसी को नहीं देखा, इस लड़की को हॉस्पिटल में ले जाकर भारती करवाने के बाद, हम सब मुजिबन में बच जाएगे, समझ ली रहे होते हैं, तो इसे बचा ही लेंगे, हम इसे यहीं सड़त पर उधार कर यहां से चलते हैं, स्टॉप, स्टॉप, प्लीज, आईशा, आईशा, तेरी गाड़ी से एक्सिडेंट होने के बाद भी, वो जिन्दा थी, तेरे ससुर ने कहा था ना कि बचवान उसे बचा लेगा तब भी, वो जिन्दा थी, तुमने जब कहा कि यह हरनी जैसी है उस वक्त भी, वो जिन्दा थी, तुम लोग उसे रोड़ पर छोड़ कर चले गए, लेकिन मेरे आने तक, वो जिन्दा थी, तुलाग, आईशा, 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 उस दिन मैंने फैसला किया, चाहे मेरी पूरी जिन्दे की चली जाए, तुम लोग दुनिया के किसी भी कुने में जाकर चुपा, मैं तुम लोगों को ढूंड लूँगा, मेरी आईशा की जान जिस तरह पल-पल निकल रही थी, उसी तरह तुम्हें भी तड़ पना चाहता हूँ, या, हर पाप की सजा मौत होती है, वैसे तुने मुझे पूरा सच बताया, सुनकर अच्छा लगा, Rest in peace, you're a good man, but, not good enough, क्योंकि अगर तु अच्छा होता, तो आईशा अज जिन्दा होती, आईशा की पोस्ट मॉटम रिपोर्ट पढ़ कर, मैं पूरी तरह तूट चुका था, उसकी शोल्डर की हड़ी तूट चुकी थी, और तब मुझे बहुत तर्द हो रहा था, और उस तर्द के बारे मैं किसी को नहीं बता सकता, शी वोज प्रेगनेंट, तूने सिर्फ एक नहीं बलकि तीन तीन जाने ली हैं, तो उसकी सजा तो, तुझे मिलनी चाहिए, झाल्ट में, तुझे लूए्या काहिए, झाल झाल यह जन्दी तो नहीं कर रहे हैं यह फैमिली यह बच्चे है यह जिम्मेदारिया यह सब हम कैसे संभाल पाएंगे झाल यह बच्चे हैन। झाल झाल अलो अरे कहा हो तुम अरे यह जंगले हैं यहाँ पर जंगली जानवर रहते हैं देन कैच आप ओ ये बात है अच्छा तुम्हें पकड़ने से पहले मैं दलेर महंदी का गाना सुना कर दिखाऊं तुनक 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 बदले की आग्द्सोर से धदक रही है मरने के बाद केवल अस्थिया ही बाकी रह जाती है लेकिन कुछ ही समय में वो मिट्टी में मिल जाती है सजा देने वाला एक और पापी को बांटने वाला एक होता है जब नसीब में गिरावट ही लिखी है तो तेरे नसीब में कहीं फ़ला लेने की जगाई नहीं है इस आदमी के भरोसे मैंने तेरी शादी इससे करवाई यहीं मेरी गलती है पेखार में वक्त बर्बाद मत करो बीबी को लेकर जाओ शिवा चलो बैग लेकिया इसके बाद एकवल भी यहां नहीं रहना है शिवा चलो मेरे साथ शिवा अभी तुम्हें यहां से खाली हज जाना होगा तुम्हें इसका साथ कभी नहीं मिलेगा इस जनम में तुम इस बच्चे की च्छाउं तक तो नहीं देख पावी से लग। से लग। से लग। आपारारारी नवी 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 कर दो क्या कर रहा है तू कितनी देर से फोन लगा रहा हूं चल दिया चल दिया कि शीवा सुनो वहां तेक। मैं! परिक नो रहे जीच नहां!! मैं!!!! मैं परिक रहे event…. SMILE! चल चल टाओ अरे वो मर गए हॉस्पिटल लेकर जाएंगे तो भी मरेगा कनफर्म क्यों मैं सही कह रहा हूँ न भाई देखा न आज कल अपन एक्टम सही से काम कर रहा है कोई भी चूक नहीं समझे तुने कभी जंगली सुवर देखा है क्या जंगली सुवर क्या बोल रहे हो हमारा प्लाइन कभी जांता नहीं है अगर तेरी आंकों पर पट्टी बांदी जाएगी ना तो तू भी जंगली सुवर दिखेगा अब बख्वास बंदकर वरना तेरा मुझ तोड़ दूगा समझा अच्छी बात है ओके कुछ समझ में आया है अट्डे पर चलो उससे मिलने का पूरा हक है मुझे भले ही तुम्हारी तीन शादियों क्यों ना हुई हो तुने मेरे प्यार का यार नहीं अरे कोई अच्छा गाना का यह थीकि अच्छा गाता हुई हमेशा पुराने गाने गाता है कोई नया गाना सुना ना अभी लो लामत देखा है पहली बार साजन की आखों जो गाने मुझे पसंद नहीं है वो मैं सुनना नहीं हुदों अरे दीवान गाते रो गाते रो गाते रो ए रोना धोना कन करो रोने से कुछ नहीं होने वाला कब हुआ ठीक है ठीक है मैं आता हूँ इस घर में कुटता है क्या यह खाना उसे मत खिलाना वरना वो मर जाएगा बहुत ही पक्वास खाना था स्माइल कि सर खाना खाने जा रहे हैं क्या हूं नहीं अभी आ रहा हूं अच्छा जिसे आप लोग ने मारा वह पावर्फुल है अभी होस्पिटल में सर फट गया उसका उसके शरीर से बहुत ज्यादा खुन निकल चुका है एफायर किया खुश नसीब है जिन्दा बच गया ए तुबहुत जबान चला रहा है हमारे भाई के बारे में जानता नहीं है तू नहीं यह सब तो जान बुचके कर रहा है क्या यार हम इससे क्यों बैस कर रहे है चलो ना उसको फोड़ देते हैं कि अधिक अधिक करें अधियों अधिक क्या करें तुम लोगों ने उसे मारा वह घलत नहीं था किसी को पता चले बगएर अगर मारा होता न तो अभी तक चैन की नींद सो रहे होते तरह भाई ने बहुत से लोगों का खून किया लेकिन आज तक वो मेरी वजल से पुलिस के हाथ नहीं लगा है मेरी तरह बनने के लिए जरूर आएगा पर तुझे अभी बहुत कुछ सीखना है कि वोगों के साथ आजना है अनक आएगा अंग अगर एपियेगा है लो आ गया बड़ा सरपंच गाउ में सब की पंचायत करता है लेकिन खुद के घर में क्या हो रहा है उसे नहीं पता लगता है अभी भी बहुत गुस्से में है यह से भागना ही ठीक रहेगा तो यह अब तक जिन्दा है मुझे लगा कि किसी के हाथो यह मर गया क्या इसे जरा करती है कभी सोचा है इसने चिल्लामत हमको क्या अल्दुफाल गुंदा समझाए क्या जो कोई भी आकर टपका के चला जाएगा बहुत हुआ अब मू बन करो ज्यादा बोलोगे ता जबान कीच लूंगी मैं जाओ यहां से आइं ता मेरे दर्वादे पर कदब लगने की हिम मेरी बेटी है मुझसे नफरत करते हो और मेरी बेटी से प्यार अब बताश नहीं करूंगी इस बच्ची के वाज़ा से ही तो मेरे साथ रह रहा है ना हां साला प्यार कटब हो गया दर्वासा कोलो अन जाने में मैं तुमसे प्यार कर बैठी है मेरी कलती थी लेकर आज मेरे साथ हो रहा है क्यों मेरे साथ ऐसा कर रहे हो तुम क्यों कर रहे हो यह सब दर्वासा खोलो खोलो दर्वासा क्योंक कर दो हुआ में सुनो तुम्हा मुझसे प्याह नहीं करते ना जवाब दो प्युम्हा प्युम्हा करते दो करते दो झाल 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 कल से मैं तुम दोनों पर चिल्दा रही थी लेकिन इसकी वजा पूछी तुमने दोनों को इतना खराब खाना दे रही थी खंसे का में पर पूछतो लिया होता छोड़ों तुम्हें किसी बात से फरक नहीं पड़ता अरे तुम भी अपने भाईया जैसे हो गए ना रात को घर जल्दी आ जाना ठीक है मैं बुलाता हूँ अब फोन रख अले रखना अले रखना भाई हम लोग दस मिरट में पहुंच जाएंगे ठीक है ना ठीक है भाई अरे इतना गुसे से क्या देख रहा है भाई ने बुलाए था चल अब चल निकलते हैं भाई हमारे हालात को भी तु समझे किसी काम के नहीं हो तुम लोग छोड़ो जाने दो इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता अब एसेपी अभी स्पॉर्ट पे आ रहे हैं पौड़ी को अब यहां नहीं रख सकता है तुम यह पहले भी कह चुके हो प Sagब अखिनी बभे रकाँ वी तुम लगा है वहे है पन्हारा है favored अधाहल भी वहाहति नहां वहां है वहां लोग को पिंदा यहँए वीन को ये हो जळनो भी है जहां वोगां लागं लग सब्तार। पापा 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 चले जाओ मुझे किसी की भी जरुवत नहीं है चले जाओ सब लोग जाओ जाओ पापा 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 मुझे किसी की भी जरुवत नहीं है पहले मुझे तरी मा छोड़ कर चली गई और बात में तू भी इसे ले कर जा रहा है अच्छा ही कर रहा है तू बहुत अच्छा कर रहा है ले जा इसे ले की जा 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 मुझे मुझे किसी के लिए जरुवत नहीं है चले जा जब लोगे हाँ से सर्व हमेशा की तरह वो यहां पीने आये थे उनके बगल में एक आदमी बैटके पी रहा था फिर अचानक उसने बंदुग निकाली और उन्हें शूट कर दिया सर्व अधिन के बारे में जानते हो उसका फुलिया याद है शमधा नहीं सर एंप उसका चेरा याद है क्या तुझे नहीं सर मुझे कुछ ठीक से याद नहीं बराबर देखनी पाया सर अगर सेसी टीवी केमरा चेक करेंगे तो परद तो छुप कर क्या बोल रहा है ये कुछ नहीं सर वो अब तीवी तो मेरे सवाल का चवाब दो सर अगर सेसी टीवी पूटेश करेंगे तो पता चंद आगा सर पता चंद आगा इसकी फोटो अपने हर आद्मियों तक पहुंचा दो इससे टपकाने के बाद ही हम कोई दूसरा काम करेंगे इसका नाम विष्णू है मुंबे में ट्रांस्पोर्ट कमपनी चलाता है और इसी वज़ा से वो गोवा, केरला ऐसी जगाओं पे घूमते रहता है ट्रांस्पोर्ट का दंदा है इसलिए कई जगा घूमता रहता है अभी वो यहाँ पर नहीं है मुंबे चला के हमाँ वापस शिलाओ शिवा अचानक तुम्हे अपने बाप पर इतना प्यार कहां से आ गया बताओ शिवा मैं तमसे कुछ पोच रही हूँ मच जाओ शिवा मेरी खातिर मच जाओ कब से कब हमारी बच्ची के बारे में एक बारता सुच ओ मच जाओ शिवा हमारी जिंदिगी के बारे में सुच ओ शिवा, शिवा! मेरी बात गौर से सुना, जितनी जल्दी हो सके, तुम्हे काम खतम करना है? और फिर यहां वापस आना है, समझ गए? इसे प्लाया है किया? इसे चल्लाइब अभी तुम क्यों बहा रहा है हो? जाओ, दोनों जाकर अंदर बैट जाओ तेरी चक्कर में कुछ न कुछ गळपण सरु होगे चल, चल अंदर झाल, जाओ कुछ गई झाल झाल विष्णु नॉर्म से लगता है भगवान का अदमी है उसका असलिक हम दूबई में है अरे तू मेरे को धंदा सिखाएगा मैं बताओ तेरा मार्जिन क्या है तेरे घर के अंदर घुशके पैसे कैसे वसुल करने मुझे अची तरह से मालूम है यह पूरी मेरे को मत बान समझा कि दिलेश का पंद्रा लाग आने वाला है बाई तुम लोग जाओ आज काम नहीं होने वाला है कि रूलिंग पार्टी से लेकिए अपोजिशन तक सब का खर्चा बाटा हुए उसके साथ यह कोई छोटी मुर्गी नहीं है यह इंदर आ कि लगता है इसकी सटक गई है किसी और की मुसीवद अपने सिर पर क्यों ले रहा है बेगानी शादी में अब्दुल्ला मद बन विश्णू का और इजनल बिजनेस दुबाई में चल रहा है क्या जल रहा है लेकिन गेम बजाने इतना असान नहीं है अरे यह सब बाते हमें क्यों सुना रहा है यह तो हम भी जानते हैं ना भाई ने आपके लिए मटन बिर्यानी भेजा है यह लोग यहां के कुछ भी बोलेंगे और तू अपने धंदे का वाट लगा लेगा एड़ा हो गया है क्या यह चुक्रलोग मुझे नहीं चाहिए घर पे तेरे को कितनी बार बोला मेरे धंदे में तू अपनी खोपड़ी मत घुसा तू अपना संभाल मुझे मेरा देखने दे समझी तुम लोग उसका गेम बजा सकते हो या नहीं पूछ रहे हैं हमसे हो पाएगा या नहीं हो जाएगा लेकिन टाइम लगेगा वो कल दुबई के लिए निकल रहा है उसका ये नहीं कर सकते हैं उसका आज ही गेम बजाना होसं हिसका आपने पास इतना ज्यादा समय नहीं है संधे यह कहते हैं कंग मारना है तो यही अच्छा चांस अरे यह क्या बोल रहा है, कॉल्ली खतम करते हैं करते हैं चुल्स आज आज सकते हुआ इस्ट सब्सक्राइब है जपताखना बल्ली तक नबले अंदर हिराना अगर कुछ गपर कियाना तो गटिया तुर होड़ु दूना जिले, जितना बोला है उतरा ही कर, ज्यादा दिमाग चलाएगा तो ठोक दोगा जिले, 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 झाल झाल कि बयुआ करें कि अभने कि अभी की अभने वाई आरा भट सि कुछ हमें कि अभने वाई चिकले अभने कि अभने कि अभने कि अभने जी आरा बंडेली है। अरे वो उपर क्या है यह जज जजने हैं अरे लिवल अरे लिवल अरे लिवल अर्ण अर्ण झाल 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 पाइएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए बोला था मत कर मत कर धंदे की वाट लग जाएगी बोला था अब जिंदकी भर भागते रहो या छुपते रहो दो दिन में सब सही हो जाएगा भावी अब इसके आगे कुछ भी बोला ना तो मुह तोड़ दूगी आज कोई भी रूम भाड़े पर नहीं देने का किसी का भी कोई नहीं उठाने का वो चोक्रा लोग और डॉक्टर किदर रहा हाँ अब अब अपिलेट जा भाई इधर जी मैं डॉक्टर को लेकर आती हूँ हाँ मेरी बात सुनाई नहीं दे रहें क्या भाई सुनो ना पता शिवा कहा है अपना शिवा नहीं रहा है यह तु क्या कह रहा है डॉक्टर साम हाँ शिवा को मारते हुए तुने देखा क्या हाँ भाई हमें चूड के चला गया चुड़ा लागया तो इस जो इस चला गया मैं कली आता है कि तब तक तुम अपने आपने भाई शंकर को समझा क्या समझ गया इस क्या हुआ तो रो क्यों रही है नगल जाता हूं न सब ठीक हो जाएगा मैंने पहले ही कहा था कि मच जाओ कितनी भार रोका उसे पर वो माना ही नहीं कहा जब है जा आएगा turned जलिए यूल चलिए थाओम माना ही का सक似 रधार 力 सकत्राश हम डिक वागाएगा टा जाएगाद को पो Onu Communism का संखल जाएगा जाता हूँ को कितनी और्य की मिन जाता हूँ झाल झाल घर लाजू ला पन्जा म में। हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है छाप पोन है छाप फोन हो हाँ हुआ भूलो कर दो 13 साल हो चुके हैं मैं जहे चैन के नींद सोई हुई मुझे हर पल हमेशा मेरे बहन की रोने की अवाज ही सुनाई देती है उसने मेरे सामने ही कसम खाई थी कैसी कसम पता है तुससे और तेरे बच्चों से वो कभी नहीं मिलेगी और उसने अपनी कसम पूरी भी की लेकिन तुससे शादी करवाना मेरी बहुत बड़ी कलती थी जो मैं भुगत रहा हूँ आज के इस दिन का बहुत इंतजार किया है मैंने कहते हैं अगर सच्चे दिल से चहो तो ब्रह्मान उसे पूरा करता है और आज वो दिन आही गया है जह मैं तुझे अपने हां से सजा दूगा मा मा वेशन se कई वेशन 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 विश्डु उपर की दरफ चलो जन्दी सिद्दु सिद्दु चले जाओ यासे जाओ सिद्दु सिद्दु जाओ कर लोस्ट में कर दोड़िवानाangen जया झाला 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 इस धर्थी पर ही हमने चनम लिया है और इसी पर हम जीते हैं और निशानियों को छोड़कर चले जाते हैं और मैं सूरज की दिशा को देखकर घोड़े को दोड़ाता जा रहा हूँ दरावनी अंधेरी रातों में मैं तुमसे तुमारे आसूं से बात कर रहा हूँ हर दिन की तरह ये दिन भे निकल जाएगा ये तो जिन्दगी का काल चक्र है जो हमेशा यूँ ही चलता रहेगा हूँ कि तो व्प्रेश की बहुत बनाफ हैं रहा है विया है प्रंस, रुभरा ने अब भूदच applis! रोद्रा रोद्रा एक अफिशर तुमें बुला रहे हैं रहे! सर रिकेटियर राम प्रसाद है समान जियो रिपोर्ट बैक होम सर इस अफिशल और पर्सनल सर आई डिडिन्ट चेक तर नेक्स ताइम प्लीज चेक इट सर मैंने ही चाहता कि ट्रेनिंग में कोई बाद हाए तेरे बाप ने तुझे बुलाया है त्या होगे सर बाद में मिलें यहां क्यों आए हो किसलिए आए हो सब जानता हूं आप तो मेरे बारे में जानते ही हो ना तो यहां के क्यों सब बताते हो चलो जाओ क्या हो गया यू बहुत लूग एपसलूटली फाइन और ऐसी क्या परेशानी है एमर्जनसी चुट्टी क्यों लेने के लिए बोल रहे हो और इस तारह बीच में बुलाने का मतलब इससे मेरा रिकॉर्ड खराब हो सकता है वो क्यों आया था तुझे पता है क्या उन्होंने यहां आकर क्या कहा होगा तुझे अच्छे से पता होगा मैंने सुना कि तुने कर उस बामा की घर पर जाके उसके पिताजी को धंकी दी उस लड़की से कोई भी शादी करने आएगा तो तू उसे जाकर रोकेगा उस लड़के का मूँ तोड़ देगा क्या शरम नहीं आती गुंडे की तरह बरताव करते हुए तू एक ब्रिकेडियर का बेटा है बूल गया क्या अगर इस तरह करता रहेगा तो बड़ा ओफिसर कैसे बनेगा और आप आपको कुछ नहीं कहना ऐसे मां मैं एक बात बुलूँ क्या है मुझे नास्ता करो बहुत भूग ल लगी है पता है सब लोग क्या कहते है तुम्हारा बेटा युनिफर्म की आड में एक गुंडा है इतने बड़े हो गये हो तुम यह सब करते अच्छा लगता है अकल है या नहीं सुनिया जी अब मैं आपके बेटे को और नहीं संभाल सकती अब आप और आपका बेटा समझ सब्सक्राइब हो गया और तु आगे से किसी से भी तेरे बारे में कोई कंप्लेंड आए तो तुझे जान से मार दूँगी प्रकाश जी अब आपकी बारी है चलिए शुरू हो जाईए लेकिन तेरी मान कुछ बाते तो सही बोल रही है तो हर चीज को मजाक में क्यों लेता है तू वहां जाता है तुझे वहां मिलता क्या है बता आप मुझसे चाहते क्या है रिगेडियर सुन्दर राजम अगर उसने तुम पर चार्शीट दाकिल कर दी न तो तुम्हारा फ्यूचर बरबाद हो जाएगा जरा प्रैक्टिकली सोच कर तो देखो सोच कर देखा मैंने उसके बिना मेरी जिन्देगी कैसी लगेगी मैंने सोच कर देखा तो आगे मुझे पूरा भायान कंधेरा दिखाई दिया आप अपने दिल पर हाथ रख कर कहिए अगर आप मेरी जगा होते तो क्या करते बताईए मैं तेरे जैसा बेवकूफ नहीं हूँ जो ऐसी हरकत करूँगा कुछ भी करने से पहले मैं अपने माबाप की भावनाओं को समझूँगा सुनिये आपकी बेवी चली गई मैं तुम्हारे साथ दोस्त की तर अब्येव करता हूँ लेकिन इस मामले में एक बाप की हैस्यत से पूछ रहा हूँ इस बेकार के लफड़े को छोड़ो और मेरी बात मालो क्या बोलते हो ठीक है छोड़ देता हूँ देखिए कुंडली के अनुसार तो इन दोनों के 36 गुण मिल रहे हैं सम्मंद बहुत बढ़िया रहेगा जितना जल्दी हो सके शादी का मुरत निकलवा ही लीजिए ऐसी बात है तो समय बरबाद नहीं करेंगे जितनी जल्दी हो सके हम ये शादी कर देंगे जैसा मैंने पहले कहा था मैं भी शादी के लिए तैयार हूँ आप एक बार बामा से पूछ ले तो बामा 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 श्री शांत यही नाम हिना तुमारा श्री कांत I think you're amazing जरा हटे दो अंकर साथ श्री कान श्रीकान घसन अंत नाट हमारी जोरी बिल्को परर फैक्ट है मैं एक अच्छी लाइफ पार्णर यह अच्छी लाव्याभ अपार्ण्य के दिखाऊंगी तो लवली अंटी भी अच्छी दिखती है and our kids I'm sure they will be amazing I mean just just look at us actually just look at me लेकिन लेकिन एक चोट इसी प्रोब्लम है कैसी प्रोब्लम? देर इस प्रोब्लम वन सेक्ट मैं राम प्रसाज जी का बेटा रुद्रा राम चन ऑल्सो बामा का बॉइफ्रेंड हूँ जरा उठिये उठिये दो क्या मतलब? बामा मेरी होने वाली बीवी है अगर तू उससे शादी करना चाहता है तो मुझे मारना होगा खड़े होने को बोला तुझे रुद्रा, stop it क्या हो रही है आप टेंचन क्यों ले रहे हो? मैंने कब बोला था कि मैं जरूर हूँगा और मैं आपका ही काम कर रहा हूँ सर और जारा सोच कर देखिए कल कोई बामा को परेशान करेगा तो क्या ये उसकी रक्षा कर पाएगा? ओई, I can take care of myself अरे बामा, ये बात तो मैं भी अच्छे से जानता हूँ लेकिन अपने दामाची नाम क्या बताया? श्रीशंत, श्रीकांत श्रीकांत तुझे अच्छे से रखेगा ये नहीं है क्या है सर ये आपने हमें बेज़त करने के लिए बुलाया है आप हमें इस तरह से बदनाम क्यों कर रहे है थोड़ी सी भी तमीज नाम की चीज नहीं है क्या रद्रा ये क्या कर रहे हो तुम क्या सर पांच सेकंड में भेहोश हो गया सर अगली बार ऐसी गलती मत करना मतलब कोई स्ट्रॉंग लड़का लेकर आईए मेरी तरह बामा मैं आ गई ये डॉन वर्यांटी दो बज़े से पहले डॉप कर दूँगा पहले इसे मिलेटरी अकेडमी से बाहर होना होगा फिर इस पर चार्शीट दाखिल होगा इसकी वज़े से मेरी बहुत बदनामी हो चुकी है मैं इसे ऐसे नहीं छोड़ूँगा इसे जेल की हवा खिलाऊंगा मैं एक्सक्यूज मी सर सर मैंने और मेरी पतनी ने इसे बहुत समझाने की कोशिश की ये सर्ब उसके फ्यूचर और रिकार्ड को खराब कर देंगे हमने उसे बहुत समझाया अब ये कोई छोटा बच्चा तो है नहीं जो इसे मार मार कर समझायें और वी आल नो रुद्रा इसे मेरिटोरियस करेक्टर लेकिन इस मामले में इफ ये स्टिल तिंग एक्सपरिशन इस अल्ट इस लेफ्ट ये स्कूल में पढ़ने वाला लड़का नहीं है बहुत बत्तमीज है इसे तो बाथ कर मारना पड़ेगा जबान पर लगाम दीजिए आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे सारी गलती मेरे बेटे की ही है अपनी बेटी पर कंट्रोल नहीं है आपको मेरे बेटे के उपर चार्ट शीट लगा रहे हैं ये कहा का न्याय है आप ज़रा न्याय धर्म की बात मत करिये तो बहतर होगा एक ब्रिगेडियर के घर में घुस कर धमकी देना कितना बड़ा जूर मैं पता है मैं कुछ सोच कर चुप बैठाओं अगर आप लोग अपने बेटे को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं तो मुझे करना आता है आप मुझे कंट्रोल में लाएंगी सर तो मैं घर जमाई बनके आपके घर पर आओं चुप कर तेरी जुबानी तेही दुश्पन है तुम शांत्रों रुद्रा मैं क्यों अंदर जाओं एई तुम कहा चारी हो चलो यहां बैठाओ सी वाट आम तेलिंग वित आई वांट इमेडिएटल इमेडिएटल लेट्स नोट में एट ओफिशियल आई गिविम आ वार्निंग आयसे वार्निंग का कोई फादा नहीं है मैं अपनी बेटी को आउस्ट्रेलिया भेज रहाँ पर एक बात सुन लेजिए यह लड़का उसके जिन्दगे में नहीं आना चाहिए लेट्स ओप सो सोच रहाँ कि सिविलियन बन कर जियूँ सिविलियन वो क्यों मेरा यह आर्मी ऑफिसर बनना तुम्हारे पापा को पसंद नहीं है वह आम्य ऑफिसर को पसंद करते हैं तुम्हें नहीं इन एनिकेस आम और गूइं चो मैरिया सिविलियन अगर मैं कोई डॉक्टर या एंजिनियर या बनिया की दुकान पर काम करने वाला होता तो वो हमारी शादी करेंगे तुम चाहे दोबी हो या आटो ड्राइवर ट्रॉक ड्राइवर या बार ओनर तुम चाहे जो भी करोगे मैं तुम्हें ही बसंद करूँगी I'll still love you तुम् रुद्रा सच कहो तो मुझे नहीं लगाता मुझे अपमिशन मिलेगा लेकिन अब क्योंकी मिल गया है तो पापा कह रहा है I must go तुम क्या सोचती हो I'm thinking it's a good idea to देखो कुछ तिन हम दनों अलग रहेंगे तो अच्छा होगा मैं पढ़ाई कहतम कर लोंगी तुम ट्रेनिंग कहतम कर लेना then we'll do what we have to do आजकल कितने long distance relationships होते हैं क्या फरक पड़ता है you know these days with FaceTime and Skype and all it'll be like we are right next to each other अग्रेश से तुम्हें प्यार हो गया तो तब मेरा क्या होगा अंग्रेश से प्यार चुपराओ मुझ जैसी इतनी क्यूट और खुबसुरत दड़की को पटाना बहुत मुश्किल होता है लेकिन उन्हें नहीं रोख सकती मैंने उसे दिन काल था तुम सिर्फ मेरी हो सिर्फ मेरी हो मैं भी तो यही कह रही हो कि मुझे पटाना मुश्किल है क्योंकि मैं तुम्हारी हो सिर्फ तुम्हारी मैं तुम्हारी अमानत हूं सिर्फ तुम्हारी मुझे भारूसा करो मैं तुम्हारी अमानत हूं सिर्फ तुम्हारी मुझे पर भारूसा करो यही सुना था उसकी जुबान से मैंने उसके बाद मैं उसे कभी नहीं मिला मिला ही नहीं? What do you mean? मैंने भहुत कुशिश की लेकिन उसने माना ही नहीं अगले हफते वो ऑस्ट्रेलिया चली गई उसे देखे बिना मुझसे रहा नहीं गया फिर थोड़े पैसे एकठा करके मैं उसे मिलना उस्ट्रेलिया चला गया था उस्ट्रेलिया में जाकर उसे क्या मिला? पर मिली की नहीं मिली? मिली थी लेकिन जानते हो उसने क्या किया अपने घर में जाकर दर्वाजा बन किया ना उसने दर्वाजा खोला और ना ही मुझसे बात की अई लड़की तो पत्थर दिल निकली मैं जानता हूँ कि वो मेरी बामा नहीं है अब वो पूरी तरह से बदल चुकी है इसलिए चार सालों से मैं अपने दिल को समझा रहा हूँ अब मेरे लिए बामा कुछ नहीं है लेकिन कल यह लेट रहा है था उसके छोटे भाई ने मुझे जलाने के लिए इसे भेजा है यह तो शादी का इंविटेशन है पुलिस वाले से शादी कर रही है यह क्या बखवास कर रहा है यार उसकी शादी से मुझे कोई अतराज नहीं है लेकिन वो पुलिस वाले से शादी कर रही है यह मुझे तब्रीफ है मैं कुछ समझा नहीं सर वो क्यूं एक पुलिस वाले से शादी करने के लिए राजी हो गई आइड़ों नो सर तुम्हें बिना कुछ बोले तुम्हें छोड़कर जाने की वज़ा क्या थी आइड़ों नो तुम्हें छोड़कर जाने की वज़े जाना नहीं जाओगे तुम्हें मैं उसे कब कब भुला चुका हूं दुबारा उस बाद को क्यों दोहराना शायद प्यारे सा ही होता है मोरे घर आए अत्मन सुख पाए और फिर हम पर से लिए जाएंगे वाट यो तुम नहीं जाना चाहते लेकिन हम लोग जाना चाहते हैं की बात क्या है लेटिनेंट हमारी यूनिट में सब लोग और्रस को फॉलो करते हैं कभी हार नहीं मानते हैं अब लेट्स को केट समाग साथ नहीं मानते हैं नहीं मानते हैं साजन मोरे घर आए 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 करता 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 करत मंगल गाओब जाकपुराब मंगल गाओब WILL जाकपुराब अत्मन सूख बावे रडलों ये ठर्ला ये आ 관लों कि ठर्ला थेज़्साइ, खुड़कीशाइऑ. तगट जुट मत अर्णीज एक हुष के लुगा सीचीे हुष कुछ जड़गें अजैकरत अम्डमाल टिश्वी ए अर्बराथी पढ़ड़ू ।पष्भ अर्ब कर्दंधर अर्ड़ीफ जैकरत पड़ जड़गा ये लिए रुट्रा, जामल वचे जानकर ही आलब, गड़ लग्ड़ लग्ड़ है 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 लोगाई जा सका फूह मिनेट्स चुट्ड वी लीव यह मुझे तुमसे बात करनीत उन्हें तो मिनिट्स के लिए मैं यहां तुम्हे परिशान करने के लिए नहीं आया हूँ टू मिनिट्स बहुत खुबसूरत लग रही हो इससे पहले तुम्हें ऐसा कभी नहीं देखा शुक्ता तुम यहां से चले जाओ प्लीज यह शादी तुम्हारी मरज़े से हो रही है प्लीज गो जवाब दो मैं यहां से चला जाओंगा बाबा आती हूँ आइव टो गो क्या भी मुझसे प्यार करती हो कल तुम दूसरे की बीवी बन चाओगी उसके बाद मैं यह नहीं कह सकता दो स्क्रापब दूसरे की बादाँ मुझसे झाल मैं भादाँ मैं भी मुझसे तुम्हारी मैं यह थाओशागी तुम्हारी मैं यहाँ यहाँ प्लुम्हारी अवाँ चलो उठाँ ये मेरी अमानत है सिर्फ मेरी रुद्रा अगर तुम इससे शादी करना चाहती हो तो पहले मुझे मारना होगा रुद्रा प्लीज सीन ग्रेट मत करो एक बार मुल्ले पस उना ही नहीं देता चलो उठो पुलिस वाले की शादी है ना इसले चारो तरा कुटते गहरे हुए हमानता मुझसे लटा फिर बात कर दे है रुद्रा फिर बात कर दे है अम सॉरी इस ओके अंकल इस ओके कोई बात दी मैं तेयार हूँ क्योंता आज दो क्योंता तरी लगए अज प्राई बात बात लगश कि बात मुँगर। केसी लिए मालोड। मा फशदाप WRा बादा है और जूए दीजिहा फिर से प्रेश फ्रेशों, JAM igual ख नूँन घूटा, ख मोन tumorha, ric Kath dial, गार वह क्योंण घरा यार पूरिस आकेडमी में आपल मेडलिस्ट हुँtu, नेशनल लेवल बॉक्सिंग चैंपिए वेल डन दामाप जी आप ने तो कमाल कर दिया हम लोग यहां तुमें कंदे पर उठाकर ले जाने के लिए नहीं है I have seen you fight before, you are better than this Come on, take your trash and leave Let's come, just come here Come on, come on I will do this Come on, come on Come, come on kr terror एज़ एज़ चाह से जबना से अधल के अलू उब्लुण जोड़े जोड़े! बातरा! प्रूड़े! यूच्छाए? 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 क्यों कर रहे हो तुम यह सब मैं भी तुम से यही पूछ रहा हूं कि तुम मुझे छोड़ कर क्यों गई थी पिछले चार साल से मैं तुमारे लिए तडप रहा था आज मुझे इसका जवाब बिलना ही चाहिए आज तुम इसका शादी करने वाली हो ना बेशक कर लो लेकिन से पहले तुम्हें मुझे जवाब देना होगा तुम्हें जवाब चाहिए ना तु जाकर अपने पिता जी से पुछो आज मेरी चुड़ये हालत है ना इस बिघ्टव। फॉथenden यह तुम क्या रही हो जो कहा है तो जाकर उनिंख से पूछो उन्होनомина ही मुछ मेरे पापा ने तो सारी तैयारियां कर रखी थी अगर तुम आमे ओफिसर नहीं बनते तो तुम बर्बाद हो जाते और इन सब की वज़ा तुम्हारे पिताजी होते पिताजी यह सा नहीं कर सकते मामा इस मैं बेस्ट फ्रेंड अगर उन्होंने मना किया तो क्या तुम मुझे भूल जाओगी आखिरा क्या कर सकती थी मैं तुम्हें पता है मुझे अस वर कितनी तकलीफ हुई थी औरी तरह से टोट चुकी थी मैं and you come here on my wedding day and ruin everything for me you've ruined everything for me चले जाओ यहां से leave andra I let easy, hi auntie थोड़ा सालो तोड़ा सलो no no auntie thanks you want to have some तुने चीकन लिए can you pass this please what are you? chicken for you तुम्हेरे लिली चीकन क्या हुआ जावा रिश्वारा यगा वहां शुकर यहलो बादाब मुझे बताए बिना उन्होंने यह सब क्यों किया तुम कर सकती हो पर पापा यह सब क्यों किया यह राज किसी को भी नहीं बताए बिटा जब तुम दो साल के थे तब तुम्हारे पापा और मैंने अलग होने का फैसला किया था पर हम दोनों हो नहीं पाए इसकी वज़े तुम हो तुम हो कारण की हम दोनों मिलकर जी रहे हैं यह यह बात मुझे तुम्हें नहीं बतानी थी लेकिन आज बतानी बढ़ रही है क्योंकि हाला थी कुछ ऐसे हो गए हमारी अलग होने का कारण था तुम्हारे पापा का एक औरत की साथ ना जाय संबंध पापा ने लेकिन उसका इस बात से क्या संबंध है संबंध है कि वह औरत है कि वामा की माँ थी वोट लेकिन वह रिष्टा जादे दिनों तक नहीं ठीका था बीच में ही जूट गया लेकिन थोड़े ही दिनों के बाद हुआ है हमें कहीं से पता चला कि वह प्लेगनेंट है तो फिर बामा मैं नहीं जानती और हमने जाने की कोशिच भी नहीं की बिटा हम लोगोंने सोचा तुम्हारे और बामा के बीच जो रिष्टा है वो टीनेज इंफाच्वेशन हो सकता है कुछ दिनों के बाद बदल जाएगा लेकिन तुम लोगों का ये रिष्टा हाथ से आके पड़ गया तब हमें कुछ डल महसूस होने लगा इससे पहले कि ये बाद हाथ से निकल जाए कुछ गलत ना हो जाए तुम्हारे बापा बामा के पास गये थे पिताजी ने उससे कुछ कहा था कि पापा ने उससे कुछ नहीं कहा बामा इसके बर में जानते हैं अब हम जानते हैं शाथ उसकी मां भी जानती होगी लेकिन उसके पापा को रुद्रा ये बात हम तुम्हें पहले बताते ना चाहते थे वेजा सॉरी आ'M डेको इस सब में तुम्हारी कोई गलती नहीं है तुम्हें कुछ कलत नहीं किया सारी गलती हमारी है तुम प्लीज रुद्रा बीरीरी सॉरी सारी रुट्रा, सारी, सारी क्यों पिताशी, कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है आपको और कोई नहीं मिला किया यही तुमसे मैं पूछू तो और कि झाल था झाल, झाल, फिकाशी तुमसे कि उताशी अहीं कि भीघए तुमसे तुमसे पिंचा सकेशी तुमसे नहीं कि धिए तुमसे इता है तो प्रोफी अस्यूर कुछ प्रिद्ट्ट के沃फ जो उनेमेश को ...... I need your breath again I need your heart I need your breath again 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 झाल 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 झाल